एडिना ग्रूप्स ऑफ इंस्टिउशन्स फॉर्मैसी एंड इंजिनिरिंग कॉलेज प्रदेश के शीर्स कॉलेज़ों में शामित पता है एनेश च्यासी लेदरा नाका बोपाल रोड साकर मध्यप्रदेश MPK बैतूल में कोरोना प्रोटोकॉल का पालन कराने के लिए पुलिस तीसरी आँख यानी की CCTV कैमरों की मदद ले रही है बिना मास्क के घुमने वाले और यातायात के नियामों का उलंगन करने वालों के खिलाफ अब यी चालान कटने लगे हैं दरसल महराष्ट की सीमा से लगे वैतूल जिले में कोरोना बेकाबू होता जा रहा है जिसको लेकर कोरोना प्रोटोकॉल का पालन कराने के लिए पुलिस ने भी कमर कसली है चौक चौराहों पर चेक-इंग के साथ ही अब पुलिस ने तीसरी आँख का सहारा ले लिया है मासके के घूम रहें और यातायात नियमों का उलंगन कर रहें ऐसे लोगों के खिलाफ पुलिस ने इचालन बनाना शुरू कर दिये हैं कियाताया इस प्रभारी अनुराग प्रकाश ने बताया की 6 अप्रैल से पुलिस अधीक्षक के निर्देश पर इसकी शुरूवात की गई है अभी चुकि दो विशे हैं और दोनों ही बैतूल में बहुत विश्रा लूप धारान कर रहे हैं इसी चीज को सामने रखते हुए हमने एक ऐसी योजना बनाई है जिसमें एक और हम ट्राफिक नियमों के उलंगन करने वाले विना सीट वाले तीन सवारी वाले विदाउट हैलमेट वाले एवं अन्य गंभीर याताया संबंदी नियमों का लंगन करने वालों पर कारवाई करेंगे वहीं दूसरी ओर चुकि कॉर्णा भी बहुत फीवर गती से फैल रहा है महाराश बाटर के हम बहुत गरीब हैं जिसके लिए लोग केवल चालानी कारवाई से बशने के लिए स्वयम को या अधिकारी कर्मचारियों के चैकिन देखका है मास्त धारान करते हैं उन् पकड़ेंगे और उनको की माध्यम से अथार मैसेच के माध्यम से फिर उसके परशात उनके घर पर डांक के माध्यम से सूशना पहुंचा ही जाएगी और उनकी चालानी कारवाई की जाएगी इन दोनों चीज़ें को ख़वर किया है हमारे जो कैमरे हैं वो लल्ली चौक से से लेके बस्ट्रेंड सोना घाटी से लेके पूरे संपूर्ण शहर में व्यापक रूप से फैले हुए अब जिसे कैमरों को तीसरी आंग कहा जाता है अब पुलिस जो यह तीसरी आंग के माध्यम से जो यह उन पर नज़र ठेगी कुल इकत्तीस महत्पूर्ण अस्थानों पर कैमरे लगेंगों है करोना के मामले लगातार बढ़ रहे हैं जैसा कि आप दोंगो पता है इसके अलावा हमारे ट्रैफिक रूल्स को फॉलो नहीं करने वाले लोग जो हैं उनकी वजह से एक्सिजेंट मामले जो बढ़ रहे हैं और उसमें कैजवल्टीज भी होती हैं ज्यादा तर तो इसको द जाओ राहों पे उसके मार्धियम से हम लोगों को यहीं संदेश देना चाह रहे हैं कि और दूसरा ट्राफिक के नियमों का पालन करें, स्वयम सुरक्षित रहें, दोसरों को भी सुरक्षित रखें और हम लोग बिल्कुल भी इस वाद के लिए सजाग हैं कि कोई भी ट्राफिक का वॉयलेशन करेगा या Corona guideline का violation करेगा तो हम इए माध्यम से तुरंट उनके घर पे चलान भेजेंगे और इसका बुक्तान उनको करना पड़ेगा तो सभी को इसका पालन करना चाहिए उनके स्वास्त के लिए भी अच्छा है और हमारे समाज के लिए भी अच्छा किस की सीन में क्या आज़े डिया है कि इसमें एक तो ट्रैफिक नियमों का पालन नहीं करने वालूं की monitor ेंग होगी जो helmet नहीं लगा रहा है या दो से अधिक सवारी बाइक में घूम रहे या कि ऐसी जगह पर पार्किंग कर रहे हैं जहां कि पार्किंग स्थल नहीं है तो जो भी ऐसे काम कर रहे हैं ट्रैफिक नियमों का उलंगन कर रहे हैं उनका प्लस जो मास्क नहीं लगा रहे हैं सोसल डिस्टिंसिंग का पालन नहीं कर रहे हैं उन लोगों के लिए भी चलान करता पाया जाता है CCTV के माध्यम से हम लोग इसका निरिक्षण कर रहे हैं लगातार और जो भी वोईलिशन करता वो पाया जाएगा उसके विरुद्ध चलानी कारेवाई की जाए कि आए कि आए कि आए कि कि आए कि कि प्रदेश के शीर्स कॉलेज़ों में शामिल बीफार्म, एमफार्म, बीटेग, एमटेग, सिविल मेकनिकल कम्पूटर साइंस, electronics and electrical, समय समय पर सैमिनार, कॉन्फरेंस, देश विदेश से ख्याती प्राप्त विशे विशेशक्यों की लेक्च्चर्स, पर्सनालिटी डेबलप्मेंट, स्पोकन इंगलिश, गुरुप डि शोरगुल से दूर, बस सुविधा शेहर के कौने-कौने से उपलब्ध है, 100% प्लेसमेंट, असिस्टेंस, हमारा पता है एनेश च्यासी, लेदरानाका, बोपाल रोड, सागर, मध्यप्रदेश, हमारे नमबर है 7987-7963-96, 810-957-0490